तो starting a new topic, muscle spindle. Physiology में सेंट्रल नर्वस सिस्टम का टॉपिक होता है बेसिकली। कुछ लोग स्केलेटल मसल में पढ़ाते हैं, लेकिन हम सीएनएस में पढ़ा रहे हैं, ठीक है, अपन तो अपन है यार। ओके, तो कुछ बातें मसल स्पिंडल के बारे में, नाम से पता चल रहा है मसल है तो, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता। पहली बात तो भाई साहब इसका कॉन्ट्रैक्शन में कोई रोल नहीं है। दूसरी बात, ये एक रिसेप्टर है। क्या है भाई साहब? रिसेप्टर है। मसल स्पिंडल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता, कॉन्ट्रैक्ट मतलब कॉन्ट्रैक्ट फोर्स जनरेट नहीं करता, हल्का फुल्का कॉन्ट्रैक्ट करता है, लेकिन जैसे अगर किसी चीज़ को उठाने के लिए फोर्स जनरेट करना है, दस किलो की बाल्टी उठानी है तो उसके लिए फोर्स जनरेट करना है, तो वहाँ पे मसल स्पिंडल नहीं आएगा, वहाँ पे दूसरे फाइबर्स आएंगे फोर्स जनरेट करने के लिए, उनको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा फ्यूजल फाइबर। और ये जो मसल स्पिंडल वाले होते हैं इनको बोलते हैं हम इंट्राफ्यूजल फाइबर, इंट्राफ्यूजल फाइबर। तो जैसे ये एक पूरी मसल है, ये बाइसेप्स मान लेते हैं, तो इसके बीच में ना, यहाँ पे ये मसल के बीच में कुछ इंट्राफ्यूजल फाइबर्स होंगे, तीन से बारह इनकी संख्या होती है जनरली, और इनका एक ग्रुप होता है, इसको बोलते हैं मसल स्पिंडल। मसल स्पिंडल बने कौन से फाइबर्स के होते हैं भाई साहब? इंट्राफ्यूजल फाइबर्स के। अच्छा, तो ये भाई साहब कॉन्ट्रैक्ट क्यों नहीं करते? मैंने बोला कि कॉन्ट्रैक्ट अपने आप इसलिए नहीं करते क्योंकि इनके पास सेंट्रल पोर्शन जो इनका होता है उसमें एक्टिन और मायोसिन नहीं होते। याद रखो मेरे साथ, सेंट्रल पार्ट में एक्टिन और मायोसिन नहीं होते तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा। लेकिन ये जो एंड है इसके, ये जो इसके किनारे हैं, इनमें थोड़ा बहुत एक्टिन और मायोसिन होता है, इसकी वजह से ये वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कर पाते हैं। दूसरा, ये रिसेप्टर के रूप में काम करते हैं, these are receptors not muscle. तो भाई साहब जो मसल है, रियल मसल है, जो हमारी कन्वेंशनल मसल जिनकी बात हम कर रहे होते हैं, वो कौन सी है? वो बाकी का बचा पार्ट है जिनको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा फ्यूजल फाइबर, ठीक है। अब ये जो मसल स्पिंडल है, ये अब ये जो मसल स्पिंडल बना रहा हूँ, ये मसल नहीं है, ये मसल स्पिंडल है। इसमें तीन टाइप के फाइबर्स होते हैं भाई साहब। कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के। पहला होता है न्यूक्लियर चेन फाइबर, याद करते जाना मेरे साथ, न्यूक्लियर चेन फाइबर। ये कैसा दिखता है? ये ऐसा दिखता है, बिल्कुल सपाट सा, और इसके यहाँ पे खूब सारे न्यूक्लियस होते हैं। तो ये न्यूक्लियर चेन फाइबर। दूसरा होता है static nuclear bag fibre, static nuclear bag fibre. ये कैसा दिखता है? ये ऐसा दिखता है, दिख रहा है ना ये बैग सा, थैला सा, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे याद रखता हूँ कि ये बैग जैसा दिखता है, तो इसलिए इसको नाम दे दिया स्टैटिक न्यूक्लियर बैग फाइबर। तीसरा होता है dynamic nuclear bag fibre. Diagram वैसा ही है लगभग, कुछ फर्क नहीं है। इसको बोल दिया हमने डायनेमिक। अच्छा, नाम से पता चल रहा है कि ये न्यूक्लियर बैग फाइबर के ही दो टाइप है, कि एक तो स्टैटिक न्यूक्लियर बैग फाइबर और एक डायनेमिक न्यूक्लियर बैग फाइबर। पता चल रहा है नहीं पता चल रहा है भाई? क्या दिमाग कहाँ लगा रहे हो? न्यूक्लियर बैग फाइबर। तो अब मेरे दिमाग में क्वेश्चन ये आता है कि ये मैंने डायनेमिक और स्टैटिक क्यों लगाया? नॉर्मल यहाँ पे न्यूक्लियर चैन फाइबर बोल के छोड़ दिया तो यहाँ पे भी छोड़ सकता था ना। तो चलिए इसका हम डायनेमिक और स्टैटिक में डिफरेंस पता करते हैं क्या होता है। डायनेमिक रिस्पॉन्स, अच्छा रिस्पॉन्स क्यों? क्योंकि रिसेप्टर है तो ये क्या करते होंगे, ये मसल में जो चेंजेस हो रहे हैं कि मसल कितनी लंबी बढ़ रही है, कितनी कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, कितना उस पर वेट है, वही तो बता रहे होंगे ना भाई रिसेप्टर का और क्या काम होता है। तो डायनेमिक रिस्पॉन्स कब बोलते हैं? जब मसल की लेंथ एकदम से इंक्रीज करे, सडनली इंक्रीज करे या सडनली कॉन्ट्रैक्ट करे, ठीक है, तब उसको हम बोलेंगे डायनेमिक रिस्पॉन्स। लेकिन जब धीरे धीरे स्लोली स्लोली चेंज हो तब हम उसको बोलते हैं स्टैटिक, अरे स्टैटिक रिस्पॉन्स। तो डायनेमिक रिस्पॉन्स कौन से फाइबर सेंस करते हैं? बिल्कुल बच्चा अच्छी बात है आपने बताया, dynamic nuclear bag fibre. Static में कौन सा होता है? पहला तो स्टैटिक न्यूक्लियर बैग फाइबर, दूसरा न्यूक्लियर चेन फाइबर, ठीक है। अब मैंने तीनों के डायग्राम बनाने हैं। ये है अपना डायनेमिक न्यूक्लियर बैग, ये है अपना स्टैटिक न्यूक्लियर बैग, बड़े गंदे डायग्राम है, और ये है अपनी न्यूक्लियर चेन फाइबर, ठीक है। इन दोनों को, ये स्टैटिक है, स्टैटिक न्यूक्लियर चेन फाइबर, और ये है न्यूक्लियर चेन फाइबर, सॉरी ये न्यूक्लियर बैग है और ये न्यूक्लियर चेन है, गलत कर गया ना मैं। और ये है dynamic bag fibre, dynamic nuclear bag fibre obviously. तो ये जो दोनों हैं इनसे जो सेंसेशन लेके स्पाइनल कॉर्ड तक जाता है ये है फाइबर टू, सेकंड फाइबर, इनको बोलते हैं सेकंड फाइबर। और एक दूसरा फाइबर होता है वन ए टाइप फाइबर, ये क्या करता है, ये तीनों को इनर्वेट करता है, तीनों को ही सप्लाई करता है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि जो टू ए सॉरी टू फाइबर है, जो ये टू फाइबर है ये डायनेमिक बैग फाइबर को सप्लाई नहीं करता, लेकिन ये जो वन ए है ये तीनों को कर रहा होता है। अब बहुत सी बुक्स में क्या होता है कि ये डायनेमिक और स्टैटिक न्यूक्लियर बैग फाइबर है उनको डायरेक्ट दिखा देते हैं कि भाई साहब ये तो सिर्फ न्यूक्लियर बैग फाइबर है, और वो बोल देते हैं कि ये जो टू है वो सिर्फ न्यूक्लियर चेन को सप्लाई कर रहा होता है, लेकिन नहीं, गैनोंग ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन में साफ साफ लिखा है कि डायनेमिक बैग फाइबर को ये टू फाइबर सप्लाई नहीं करते। हाँ, तो इसको फिर कौन सप्लाई कर रहा होता है, वन ए, वन ए तीनों को सप्लाई कर रहा होता है। जो वन ए है इनको बोलते हैं प्राइमरी नर्व एंडिंग। क्या बोलेंगे इनको, प्राइमरी नर्व एंडिंग। और जो ये टू फाइबर्स है सेकंड फाइबर, इनको बोलेंगे secondary nerve fibre and nerve ending, secondary nerve ending. अब मेरे को कोई भी देख के बता सकता है कि अगर डायनेमिक रिस्पॉन्स है वो कौन से नर्व एंडिंग के थ्रू जाएगा। ऑब्वियसली वन ए के थ्रू जाएगा ना, क्योंकि टू ने तो सप्लाई नहीं करा डायनेमिक बैग फाइबर को। और जो स्टैटिक है वो किससे जाएगा, ऑब्वियसली कोई भी बोलेगा भाई साहब ये तो वन ए और टू से दोनों से जाएगा। तो ये क्लियर आ गया समझ में। ये थी इसकी सेंसरी सप्लाई। सेंसरी सप्लाई कोई भी पूछे तो हमें क्या बताना है कि one A and two fibres, ये दो फाइबर्स होते हैं जो सेंसरी सप्लाई करते हैं किसको, मसल स्पिंडल को। मसल स्पिंडल के कितने फाइबर्स होते हैं, कौन कितने टाइप होते हैं, dynamic bag sorry dynamic nuclear bag fibre, static nuclear bag fibre और न्यूक्लियर चेन फाइबर। और वन ए सबको सप्लाई करता है, लेकिन two dynamic nuclear bag fibre को सप्लाई नहीं करता। अब ये जो मसल स्पिंडल है, ये खास बात क्या है कि ये है तो रिसेप्टर, तो रिसेप्टर में जनरली क्या होता है, कोई से भी रिसेप्टर्स हों उसमें सिर्फ सेंसरी सप्लाई होती है, लेकिन इसमें आपको बताऊं भाई साहब अंदर की बात, इसके पास मोटर सप्लाई भी आती है, ठीक है। और मोटर सप्लाई कौन सी होती है, gamma motor, gamma motor neurons, या इसको हम ए गामा भी बोल देते हैं। ए मतलब एंटीरियर, क्योंकि जो मोटर न्यूरॉन्स होते हैं वो एंटीरियर पार्ट से निकल के आते हैं और जो सेंसरी होते हैं वो पीछे वाले पार्ट में जाते हैं। इतना तो पता होगा आपको। तो अब जनरली होता क्या है कि यहाँ से जो वन ए और टू गए, ये वन ए और टू गए, ये किसको जाके सप्लाई करते हैं, ये जाके एक दूसरा फाइबर होता है उसको जाके सप्लाई करते हैं, जिसको हमने बोला ए अल्फ़ा। और ये ए अल्फ़ा किसको सप्लाई करता है, ये सप्लाई करता है एक्स्ट्रा फ्यूजल फाइबर्स को। और एक्स्ट्रा फ्यूजल फाइबर्स कौन से हैं भाई साहब, एक्स्ट्रा फ्यूजल फाइबर्स नाम बोलते हैं आपके दिमाग में आना चाहिए कि भाई साहब ये तो वो मसल फाइबर्स है जो पावर रियल में जनरेट करके देते हैं, ठीक है। तो एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ मैं कि ऊपर से सी एन एस से एक स्टिमुलस आता है छोटा सा, और उसने ये गामा को एक्टिवेट कर दिया। गामा की वजह से क्या हुआ, ये जो मसल स्पिंडल है इसके जो एंड है, मसल स्पिंडल के एंड, मसल स्पिंडल के एंड वो कॉन्ट्रैक्ट कर गए। अब वो कॉन्ट्रैक्ट कर गए तो ये जो सेंसरी न्यूरॉन्स है ये वन ए और टू ये एक्टिवेट हुए। ये एक्टिवेट होंगे तो क्या होगा फिर, ये जाके ए अल्फ़ा को एक्टिवेट करेंगे, और ए अल्फ़ा को एक्टिवेट करेंगे तो ए अल्फ़ा क्या करेगा, पूरी मसल को कॉन्ट्रैक्ट करवाएगा, ठीक है। तो इसको स्ट्रेच रिफ्लेक्स भी बोलते हैं कि अगर चलो यहाँ पे तो मैंने ऑप्शन दिया है आपको कि ये जो गामा न्यू-, गामा मोटर न्यूरॉन है इसको ऊपर से स्टिमुलेट कराए, लेकिन बहुत बार क्या होता है कि जब हम कोई स्ट्रेच करते हैं या प्रिक करते हैं या कोई भी अगर कील चुबाते हैं या पिन चुबाते हैं तो क्या होता है, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होता है इस मसल स्पिंडल में। मसल स्पिंडल में कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से ये वन ए और टू जो फाइबर्स हैं ये एक्टिवेट होते हैं और ये आगे जाके अल्फ़ा मोटर न्यूरॉन को एक्टिवेट करते हैं। अल्फ़ा मोटर न्यूरॉन को ए अल्फ़ा भी मैंने यहाँ पे लिख रखा है। तो ये एक पूरा रिफ्लेक्स बन गया। अच्छा, ये गोल गोल क्या बनाया मैंने, ये स्पाइनल कॉर्ड सेगमेंट बनाया है, स्पाइनल कॉर्ड सेगमेंट बनाया है, ठीक है। तो I hope कि आपको मसल स्पिंडल की नर्व सप्लाई, मसल स्पिंडल के क्या काम है, डायनेमिक रिस्पॉन्स और स्टैटिक रिस्पॉन्स सारे समझ में आए हों। अगर भाई साहब समझ में आ गए ना थोड़ा सा भी, तो लाइक लाल या काला जो भी है आपके वो कर दो यार, कतई खुशी टाइप हो जाएगी मेरे को, ठीक है। बाकी लाइक्स के भीख मांगने के बाद thank you.